नए criminal law वाले तीनों बिल राज्य सभा से भी पास हो गए राश्ट्रपती की मुहर लगने के साथ ही कानून अमल में आ जाएगा मौजूदा IPC, CRPC और Indian Evidence Act की जगह नए तीनों कानून भारतिय न्याय सहिता, भारतिय नागरिक सुरक्षा सहिता और भारतिय साक्षी अधिनियम होगा ऐसे में अहम सवाल ये है कि मौजूदा कानून के तहत दर्ज केस जो पेंडिंग है उस पर क्या असर होगा क्या नए कानून सिर्फ नए मामले में लागू होंगे? क्या अदालतों में दोनों ही मामले साथ चलेंगे? इन कानूनों के पास होने के बाद पुराने केसों का क्या होगा? आईए बताते हैं संसद के दोनों सदनों में तीन नए क्रिमिनल लौ पास हो गए हैं केंद्रिय ग्रह मंत्री अमित शाह ने सदन में बिलों को पेश किया, इसी के साथ राजद्रोह कानून में भी बदलाव हो गया है। इस कानून के कारण बाल गंगा धर्तिलक, महात्मा गांधी, सरदार पटेल समेत, देश के कई स्वतंतरता सेनानियों को 6-6 साल जेल में रहना पड़ा। अस्त्र विद्रोह में शामिल होता है या इसे बड़ावा देता है और भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता को खत्रे में डालता है या ऐसे अपराद में शामिल होता है तो उसे आजीवन कारवास की सजा होगी। अब सवाल ये उड़ता है कि इन बदलावों के बाद उनका क्या होगा जिन पर पहले से राजद्रोह के मामले चल रहे हैं। इस मामले में कनहया कुमार, कफील खान, दिशारवी जैसे कई लोग शामिल हैं। जानते हैं कि राजद्रोह को देशद्रोह करने से ऐसे मामलों में सुनाई जाने वाली सजा और जांच के तरीके पर क्या प्रभाव पड़ेगा। दरसल भारतिय दंड संहिता 2023 के प्रावधान कानून के लागू होने के बाद दर्ज हुए मामलों में ही लागू होंगे। नए कानून में जो सजा बढ़ाई गई है उससे उन लोगों को कोई फर्क नहीं पड़ेगा जिन पर पहले से ऐसे मामले चल रहे हैं हालांकि सजा भले ही पुराने कानून के तहट दी जाए लेकिन जांच और पुलिस के काम करने का तरीका बदल जाएगा वो सब नए इस खबर की शुरुआत किसी अभियुक्त को पुलिस हिरासत में रखने की अधिक्तम सीमा 15 दिन से बढ़ा कर 90 दिनों तक करने के प्रावधान से की है पिछले कानूनों को अपनिवेशिक काल का प्रतीक बताते हुए शाह ने गांधी परिवार पर निशाना साधा उन्हों कुछ लोग कहते थे कि हम इन्हें नहीं समझते मैं उन्हें कहता हूँ कि मन अगर भारतिय रखोगे तो समझ में आ जाएगा लेकिन अगर मन ही इटली का है तो कभी समझ नहीं आएगा ये तीनों बिल पहली बार अगस्त में हुए संसद के मौनसून सत्र के आखिरी दिन के बाद इन्हें संसदीय स्थाई समिती के पास भेज दिया गया था इंडियन एक्स्प्रेस के अनुसार इस समिती की अध्यक्षता बीजेपी सांसद ब्रिजलाल के पास है समिती ने सितंबर से अक्टूबर के बीच छे दिनों से अधिक मुलाकात की इन विधेकों पर चर